आप सभी को नमस्कार। कैसी है आप? अच्छी है ना? आज यहाँ पर हम navratri के लिए ब्यूटीफुल नेकलेस बनाएंगे। यहाँ पे ये मैंने सीड बीड्स लिए हैं। ये देखिए इस तरह के अलग-अलग कलर के सीड बीड्स है, इसको लिया है मैंने। दो कलर की वूल ली है, आप कोई भी कलर की ले सकती है। यहाँ पे मैंने पिंक और ग्रीन ली है। ये इस तरह के मिरर्स है राउंड शेप की। ये इमिटेशन कोरी शेल्स है और ये जंप रिंग्स है। यहाँ पे ये आई पिन्स है इस तरह की। आई पिन में हमें इस तरह से देखिए यहाँ पे ये मैंने इलेवन सीड बीड्स लगा लिए हैं, इसमें इस तरह से लगा लेने हैं। और ये दूसरे एंड को भी हमें इस तरह से लूप बना लेना है। देखिए इस तरह बन जाएगा, ये इस तरह बनेगा। अभी इसमें हमें एंड में जंप रिंग अटैच करके इसमें ये कोरी शेल है, ये इमिटेशन है, इसको यहाँ पे मैंने लगा लिया है इस तरह से। ये देखिए इस तरह यहाँ पे लगा लेना है। ये इस तरह से बन जाएगा। इसी तरह के मैंने ये अलग-अलग कलर के बना लिए हैं। यहाँ पे हमें ये वुलन थ्रेड लेके इसको हमें ये चोटी की तरह, एक ब्रेड की तरह, ये देखिए इस तरह से, इस तरह से बना लेना है। ये देखिए इस तरह यहाँ पे इसके थ्री पार्ट्स करके इसको बना लेना है इस तरह से। यहाँ पे मैंने ये पिंक कलर लिया है, आप कोई भी कलर यूज़ कर सकते हैं। देखिए इस तरह से यहाँ पे बना के लेंगे इस तरह। अभी यहाँ एंड में इसको हमें ग्लू लगा लेना है इस तरह से। यहाँ पे इस तरह इसको ग्लू लगा लेंगे और इसमें हमें एक धागा लगा लेना है ऊपर से और इसको नॉट लगा लेंगे। देखिए इस तरह बना के लेंगे। इस तरह से एक धागा लेके इसको यहाँ पे दो बार टाइट नॉट लगा लेना है इस तरह। ये देखिए ऐसे बना लेंगे।
इस तरह से ये जो एक्स्ट्रा के धागे इसको कट करना है इस तरह से। देखिए इस तरह से बन जाएगा। यहाँ पे मैंने ये ग्रीन कलर का भी बना लिया है इस तरह से। यहाँ पे ये मैंने कैनवास पेपर लिया है और इसके ऊपर में ये, ये देखिए इस तरह ये मैंने ग्लू लगा के इसके ऊपर में ये इस तरह से इस ऐसे शेप में ये, ये देखिए इस तरह से स्टिक करना है। ये देखिए इस तरह का शेप बनाएंगे और इसके ऊपर की साइड में ये पिंक कलर का जो ब्रेड बनाया है इसको स्टिक करना है। ये देखिए इस तरह से इसे बना लेंगे। यहाँ पे हमें इसको ये देखिए इस तरह से कट कर लेना है। देखिए इस तरह से यहाँ पे मैंने इस तरह कट कर लिया है। अभी हमें ये जंप रिंग लेना है और इसको हमें यहाँ पे अटैच करना है। इस तरह से जंप रिंग लगा के इसमें हमें ये जो हमने लटकन बनाए है इसको लगा लेना है इस तरह। ये देखिए इसी तरह से हमें अलग-अलग कलर के यहाँ पे लगाते जाना है इस तरह से। ये देखिए ऐसे इसी तरह से हमें पूरे इसमें लगा लेना है। यहाँ पे मैंने ये लगा लिए हैं इस तरह से। अभी यहाँ पे हमें ये सेंटर में छोटी साइज़ के मिरर्स लगाने हैं। यहाँ पे ये मिरर्स छोटी साइज़ के हैं। यहाँ पे ये मैं फ्लावर शेप बना रही हूँ इस तरह से। ये देखिए इस तरह इसी तरह से हमें पूरे इसमें लगा लेना है। देखिए यहाँ पे मैंने ये बना लिया है। यहाँ पे हमें एंड में जंप रिंग लगा के इसमें ये चेन लगा लेना है इस तरह। यहाँ पे ये मैं चेन लगा रही हूँ, आप कोई भी लॉक भी यूज़ कर सकते हैं, यहाँ पे डोरी भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए इस तरह से यहाँ पे ये चेन और लॉक लगा लेना है। और इस तरह से ये navratri के लिए हैंडमेड नेकलेस आसान तरीके से बन गया है। कैसा लगा आपको ये नेकलेस का डिज़ाइन, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।